omshanti. आज के बाबा के साकार महावाक्य हैं 9 नवंबर 2020। आज बाबा मुरली के सार में कहे, मीठे बच्चे, तुम्हारा यह टाइम बहुत बहुत वैल्यूएबल है, इसलिए इसे व्यर्थ मत गवाओ। पात्र को देखकर ज्ञान दान करो। आज बाबा ने प्रश्न पूछा, गुणों की धारणा भी होती जाए और चलन भी सुधरती रहे, उसकी सहज विधि क्या है? तो बाबा ने उत्तर दिया, जो बाबा ने समझाया है वह दूसरों को समझाओ, ज्ञान धन का दान करो तो गुणों की धारणा भी सहज होती जाएंगी, चलन भी सुधरती रहेंगी। जिनकी बुद्धि में यह नॉलेज नहीं रहती है, ज्ञान धन का दान नहीं करते, वह है मनहूस, वह मुफ्त अपने को घाटा डालते हैं। आज मुरली में गीत सुनाया, बचपन के दिन भुला न देना, आज हंसे कल रुला न देना। अर्थात ज्ञान का बचपन जब बाबा के बने वह दिन कभी नहीं भुलाना। omshanti. मीठे मीठे बच्चों ने गीत सुना, अर्थ तो अच्छी रीति समझा। हम आत्माएं हैं और बेहद के बाप के बच्चे हैं, यह भूला न दो। अभी अभी बाप की याद से हर्षित होते हैं, अभी अभी फिर याद भूल जाने से गम में पड़ जाते हैं। अभी अभी जीते हो, अभी अभी मर पड़ते हो, अर्थात अभी अभी बेहद के बाप के बनते हो, अभी अभी फिर जिस्मानी परिवार तरफ चले जाते हो। तो बाप कहते हैं, आज हंसे कल रो न देना। यह हुआ गीत का अर्थ। तुम बच्चे जानते हो, बहुत करके मनुष्य शांति के लिए ही धक्के खाते हैं, तीर्थ यात्रा पर जाते हैं। ऐसे नहीं कि धक्का खाने से कोई शांति मिलती है। यह एक ही संगम युग है जब बाप आकर समझाते हैं, पहले पहले तो अपने को पहचानो, आत्मा है ही शांत स्वरूप, रहने का स्थान भी शांति धाम है। आत्मा यहाँ स्थूल वतन में आती है तो कर्म जरूर करना पड़ता है। जब अपने शांति धाम में है तो शांत है, सतयुग में भी शांति रहती है, सुख भी है, शांति भी है। शांति धाम को सुख धाम नहीं कहेंगे। जहाँ सुख है उसे सुख धाम, जहाँ दुख है उसे दुख धाम कहते हैं। यह सब बातें तुम समझ रहे हो। यह समझाने के लिए कोई को सन्मुख ही समझाया जाता है। प्रदर्शनी में जब अंदर घुसते हैं तो पहले पहले बाप का ही परिचय देना चाहिए। समझाया जाता है आत्माओं का बाप एक ही है, वही गीता का भगवान है। बाकी यह सब आत्माएं हैं। आत्मा शरीर छोड़ती और लेती है। शरीर के नाम भी बदलते हैं, आत्मा का नाम नहीं बदलता। तो तुम बच्चे समझा सकते हो। बेहद के बाप से ही सुख का वर्षा मिलता है। बाप सुख की सृष्टि स्थापन करते हैं। बाप दुख की सृष्टि रचे ऐसा तो होता नहीं। भारत में लक्ष्मी नारायण का राज्य था ना, चित्र भी है। बोलो यह सुख का वर्षा मिलता है। अगर कहे यह तो तुम्हारी कल्पना है तो एकदम छोड़ देना चाहिए। कल्पना समझने वाला कुछ भी समझेगा नहीं। तुम्हारा टाइम तो बहुत वैल्यूएबल है। इस सारी दुनिया में तुम्हारे जितना वैल्यूएबल टाइम कोई का है नहीं। बड़े बड़े मनुष्यों का टाइम वैल्यूएबल होता है। बाबा हम बच्चों को बड़े आदमी बोल रहे हैं। बाप का टाइम कितना वैल्यूएबल है। बाप समझा कर क्या से क्या बना देते हैं। तो बाप तुम बच्चों को ही कहते हैं कि तुम अपना वैल्यूएबल टाइम मत गंवाओ। नॉलेज पात्र को ही देनी है, पात्र को समझाना चाहिए। यह सब बच्चे तो समझ नहीं सकते, इतनी बुद्धि नहीं जो समझे। पहले पहले बाप का परिचय देना है। जब तक यह नहीं समझे कि हम आत्माओं का बाप शिव हैं, तो आगे कुछ भी नहीं समझ सकेंगे। बहुत प्यार नम्रता से समझाकर रवाना कर देना चाहिए, क्योंकि आसुरी संप्रदाय झगड़ा करने में देरी नहीं करेंगे। गवर्नमेंट स्टूडेंट की कितनी महिमा करती है, उन्हों के लिए कितने प्रबंध रखती हैं। कॉलेज के स्टूडेंट ही पहले पहले पत्थर मारना शुरू करते हैं। जोश होता है ना, बूढ़े या माताएं पत्थर इतना जोर से लगा न सके। अक्सर करके स्टूडेंट का ही शोर होता है, उन्हों को ही लड़ाई के लिए तैयार करते हैं। अब बाप आत्माओं को समझाते हैं, तुम उल्टे बन गए हो, अपने को आत्मा के बदले शरीर समझ लेते हो। अब बाप तुमको सीधा कह रहे हैं, अपने को आत्मा समझो। कितना रात दिन का फर्क हो जाता है। सीधा होने से तुम विश्व के मालिक बन जाते हो। अभी तुम समझते हो हम आधा कल्प उल्टे थे, अर्थात देह अभिमान में थे। अभी बाप आधा कल्प के लिए सुल्टा बनाते हैं, अर्थात देही अभिमानी बनाते हैं। अल्लाह के बच्चे हो जाते हो तो विश्व की बादशाही का वर्षा मिल जाता है। आधा कल्प रावण उल्टा कर देते हैं तो कला काया चट हो जाती, फिर गिरते ही रहते।
राम राज्य और रावण राज्य को तुम बच्चे जानते हो। तुमको बाप की याद में रहना है, भल शरीर निर्वाह अर्थ कर्म भी करना है, फिर भी समय तो बहुत मिलता है। कोई जिज्ञासु आदि नहीं है, काम नहीं है, तो बाप की याद में बैठ जाना चाहिए। वह है अल्पकाल के लिए कमाई और तुम्हारी यह है सदाकाल के लिए कमाई। इसमें अटेंशन जास्ती देना पड़ता है। माया घड़ी घड़ी और तरफ ख्यालात को ले जाती है। यह तो होगा ही, माया भुलाती रहेंगी। इस पर एक नाटक भी दिखाते हैं, प्रभु ऐसा कहते, माया ऐसा कहती। बाप बच्चों को समझाते हैं, माम एकम याद करो। इसमें ही विघ्न पड़ते हैं, और कोई बात में इतने विघ्न नहीं पड़ते। पवित्रता पर कितना मार खाते हैं। भागवत आदि में इस समय का ही गायन है। पुतनाएं सुपन खाए भी हैं। यह सब है इस समय की बातें, जब बाप आकर पवित्र बनाते हैं। उत्सव आदि भी जो मनाते हैं, जो पास्ट हो गया उनका फिर त्योहार मनाते आते, पास्ट की महिमा करते आते हैं। राम राज्य की महिमा गाते हैं क्योंकि पास्ट हो गया है। जैसे क्राइस्ट आदि धर्म स्थापन करके गए, तिथि तारीख भी लिख देते हैं, फिर उनका बर्थडे मनाते आते हैं। भक्ति मार्ग में भी यह धंधा आधा कल्प चलता है। सतयुग में यह होता नहीं। यह दुनिया ही खत्म हो जानी है। यह सब बातें तुम्हारे में भी बहुत थोड़े हैं जो समझते हैं। बाप ने समझाया है, सब आत्माओं को अंत में वापस जाना है। सब आत्माएं शरीर छोड़ चली जाएंगी। तुम बच्चों की बुद्धि में है, बाकी थोड़े दिन हैं। अब फिर से यह सब विनाश हो जाना है। सतयुग में सिर्फ हम ही आएंगे, सभी आत्माएं तो नहीं आएंगी। जो कल्प पहले आए थे वही नंबरवार आएंगे। वही अच्छी रीति पढ़कर और पढ़ा भी रहे हैं। जो अच्छा पढ़ते हैं वही फिर नंबरवार ट्रांसफ़र होते हैं। तुम भी ट्रांसफ़र होते हो। तुम्हारी बुद्धि जानती है, जो आत्माएं हैं सब नंबरवार वहाँ शांति धाम में जाकर बैठेंगी, फिर नंबरवार आती रहेंगी। बाप फिर भी कहते हैं, मूल बात है बाप का परिचय देना। बाप का नाम सदैव मुख पर हो। आत्मा क्या है, परमात्मा क्या है, दुनिया में कोई भी नहीं जानते। भल गाते हैं, भ्रकुटी के बीच में चमकता है अजब सितारा।
बस जास्ती कुछ नहीं समझते। सो भी यह ज्ञान बहुत थोड़ों की बुद्धि में है, घड़ी घड़ी भूल जाते हैं। पहले समझाना है बाप ही पतित पावन है, वर्षा भी देते हैं, शाहिनशाह बनाते हैं, अर्थात राजाओं का राजा बनाते हैं। तुम्हारे पास गीत भी हैं, आखिर वह दिन आया आज, जिसका रास्ता भक्ति मार्ग में तकते थे, अर्थात इंतजार करते थे। द्वापर से भक्ति शुरू होती है, फिर अंत में बाप आकर रास्ता बताते हैं। कयामत का समय भी इसको कहा जाता है। आसुरी बंधन का सब हिसाब किताब चुकतू कर फिर वापस चले जाते हैं। चौरासी जन्मों के पार्ट को तुम जानते हो। यह पार्ट बजता ही रहता है आत्मा का सृष्टि पर। शिव जयंती मनाते हैं तो ज़रूर शिव आया होगा, ज़रूर कुछ किया होगा, वही नई दुनिया बनाते हैं। यह लक्ष्मी नारायण मालिक थे, अभी नहीं हैं। फिर बाप राजयोग सिखाते हैं। यह राजयोग सिखाया था, तुम्हारे सिवाय और कोई के मुख में आ नहीं सकेगा, तुम ही समझा सकते हो। शिव बाबा हमको राजयोग सिखा रहे हैं। शिवो अहम का भी जो उच्चारण करते हैं वह भी रॉन्ग है। तुमको अब बाप ने समझाया है, तुम ही चक्र लगाई ब्राह्मण कुल से देवता कुल में आते हो। सो हम हम सो का अर्थ भी तुम समझा सकते हो। हम अभी ब्राह्मण हैं, फिर देवता, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र, यह चौरासी का चक्र है। यह कोई मंत्र जपने का नहीं है। बुद्धि में अर्थ रहना चाहिए। वह भी सेकंड की बात है। जैसे बीज और झाड़ सेकंड में सारा ध्यान में आ जाता है, वैसे हम सो का राज भी सेकंड में आ जाता है। हम ऐसे चक्र लगाते हैं जिसको स्वदर्शन चक्र भी कहा जाता है। तुम किसी को कहो हम स्वदर्शन चक्रधारी हैं तो कोई मानेंगे नहीं, कहेंगे यह तो सब अपने ऊपर टाइटल रखते हैं। फिर तुम समझाएंगे कि हम चौरासी जन्म कैसे लेते हैं। यह चक्र फिरता है। आत्मा को अपने चौरासी जन्मों का दर्शन होता है। इसको ही स्वदर्शन चक्रधारी कहा जाता है। ऐसे क्लियर करना है। पहले तो सुनकर चमक जाते हैं, यह फिर क्या गपोड़ा लगाते हैं। जब तुम बाप का परिचय देंगे तो उनको गपोड़ा नहीं लगेगा। बाप को याद करते हैं, गाते भी हैं, बाबा आप आएंगे तो हम आप पर वारी जाएंगे।
आपको ही याद करेंगे। बाप कहते हैं तुम कहते थे ना, अभी फिर तुमको मैं याद दिलाता हूँ। नष्टो मोहा हो जाओ, इस देह से भी नष्टो मोहा हो जाओ। अपने को आत्मा समझ मुझे याद करो तो तुम्हारे विक्रम विनाश हो जाए। यह मीठी बात सबको पसंद आएंगी। बाप का परिचय नहीं होगा तो फिर किसी न किसी बात में संशय उठाते रहेंगे। इसलिए पहले तो दो तीन चित्र आगे रख दो जिसमें बाप का परिचय हो। बाप का परिचय मिलने से वर्षे का भी परिचय मिल जाएगा। बाप कहते हैं मैं तुमको राजाओं का राजा बनाता हूँ, यह चित्र बनाओ। डबल सिरताज राजाओं के आगे सिंगल ताज वाले माथा टेकते हैं। आपे ही पूज्य आपे ही पुजारी का भी राज समझ में आ जाए। पहले बाप की पूजा करते हैं, फिर अपने ही चित्रों की बैठ पूजा करते हैं। जो पावन होकर गए हैं उनका चित्र बनाई बैठ पूजते हैं। यह भी तुमको अभी ज्ञान मिला है। आगे तो भगवान के लिए ही कह देते थे, आपे ही पूज्य आपे ही पुजारी। अभी तुमको समझाया गया है, तुम ही इस चक्र में आते हो। बुद्धि में यह नॉलेज सदैव रहती है और फिर समझाना भी है। धन दिए धन न खुटे। जो ज्ञान धन का दान नहीं करते उनको मनहूस भी कहते हैं। बाप ने जो समझाया है वह दूसरों को समझाना है। नहीं समझाएंगे तो मुफ्त अपने को घाटा डालते हैं। गुण भी धारण नहीं होंगे, चलन ही ऐसी हो जाएंगी। हर एक अपने को समझ तो सकते हैं ना। तुमको अब समझ मिली है, बाकी सब है बेसमझ। तुम बच्चे सब कुछ जानते हो। बाप कहते हैं इस तरफ है देवी संप्रदाय, उस तरफ है आसुरी संप्रदाय। बुद्धि से तुम जानते हो अभी हम संगम युग पर हैं। एक ही घर में एक संगम युग का एक कलयुग का, दोनों इकट्ठे रहते हैं। देखा जाता है हंस बनने लायक नहीं है तो युक्ति रची जाती है, नहीं तो विघ्न डालते रहेंगे। कोशिश करनी है आप समान बनाने की, नहीं तो तंग करते रहेंगे। फिर युक्ति से किनारा करना पड़ता है, विघ्न तो पड़ेंगे। ऐसी नॉलेज तो तुम ही देते हो। मीठा भी बहुत बनना है, नष्टो मोहा भी होना पड़े। एक विकार को छोड़ा तो फिर और विकार खिटखिट मचाते हैं। समझा जाता है जो कुछ होता है कल्प पहले मुआफिक।
ऐसे समझ शांत रहना पड़ता है, भावी समझी जाती है। अच्छे अच्छे समझाने वाले बच्चे भी गिर पड़ते हैं, बड़ी जोर से चोट खा लेते हैं। फिर कहा जाता है कल्प पहले भी चमाट खाई होंगी। हर एक अपने से समझ सकते हैं। लिखते भी हैं, बाबा हम क्रोध में आ गए, फलाने को मारा, यह भूल हुई। बाबा समझाते हैं जितना हो सके कंट्रोल करो। कैसे कैसे मनुष्य हैं, अबलाओं पर कितने अत्याचार करते हैं। पुरुष बलवान होते हैं, स्त्री अबला होती हैं। बाप फिर तुमको गुप्त लड़ाई सिखाते हैं जिससे तुम रावण पर जीत पाते हो। यह लड़ाई कोई की बुद्धि में नहीं है, तुम्हारे में भी नंबरवार हैं जो समझ सकते हैं। यह है बिल्कुल नई बात। अभी तुम पढ़ रहे हो सुखधाम के लिए, यह भी अभी याद है, फिर भूल जाएंगी सतयुग में। मूल बात है ही याद की यात्रा। याद से हम पावन बन जाएंगे। अच्छा, मीठे मीठे सिकीलधे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी मात पिता बाप दादा को याद प्यार, गुड मॉर्निंग और नमस्ते। आज की सारी मुरली से धारणा के लिए सार है, उसमें पहला है, कुछ भी होता है तो भावी समझ शांत रहना है, क्रोध नहीं करना है। जितना हो सके अपने आप को कंट्रोल करना है। युक्ति रच आप समान बनाने की कोशिश करनी है। दूसरा है, बहुत प्यार और नम्रता से सबको बाप का परिचय देना है। सबको यही मीठी मीठी बातें सुनाओ कि बाप कहते हैं अपने को आत्मा समझ मुझे याद करो, इस देह से नष्टो मोहा हो जाओ। आज बाबा ने वरदान दिया, नम्रता रूपी कवच द्वारा व्यर्थ के रावण को जलाने वाले सच्चे स्नेही सहयोगी भव। वरदान का डिटेल है, कोई कितना भी आपके संगठन में कमी ढूंढने की कोशिश करे, लेकिन जरा भी स्वभाव संस्कार का टक्कर दिखाई ना दे। अगर कोई गाली भी देवे, इंसल्ट भी करे, आप सेंट बन जाओ, अर्थात महात्मा बन जाओ। अगर कोई रॉन्ग भी करता है तो आप राइट रहो। कोई टक्कर लेता है तो आप उसे स्नेह का पानी दो। यह क्यों, ऐसा क्यों, यह संकल्प करके आग पर तेल नहीं डालो। नम्रता का कवच पहनकर रखो।
जहाँ नम्रता होगी वहाँ स्नेह और सहयोग भी अवश्य होगा। आज का स्लोगन है, मेरेपन की अनेक हद की भावनाएं एक मेरा बाबा में समा दो। omshanti.